हेलो गाईज, टेक नीज के ने एपिसोड में आपका स्वागत है, आज की पहली न्यूस वनप्लस की चलब से है, तो आज बटा चला है कि वनप्लस अपने नए वाइलेस एयरफोंस वनप्लस 8 सीरीस के साथ लॉंच करने वाला है, जिनका नाम है वनप्लस बुलेट वाइलेस जेड, और ये एयरफोंस नेक बेंड के साथ लॉंच होने वाला है, और ये एयरफोंस होने वाले है, वनप्लस बुलेट वाइलेस 2 के अपग्रेडेट वर्जन, और इस इवेंट में वो लोग लॉंच नहीं करने वाले है, अपने ट्रूली वाइलेस एयरफोंस को, वो लो 4X RAM से 20% faster है और OnePlus 8 Series इस बार 3 color options में मिलने वाली है वो colors में आपको screen पर दिखा रहा हूँ तो डुश्टो क्या आप लोग OnePlus 8 Series के लिए excited हो या फिर नहीं आपको मुझे comment section में ज़रूर बटा सकते है अगली खबर बहुती बुरी खबर है क्योंकि सभी smart phones हो चुकी है क्योंकि इन्या में GST phones पर increase हो चुका है इसकी वाज़े से इनको भी अपने phones की price increase करनी परे जहां पर Realme 6 and Realme 6 Pro की price एक एक हसाब ज्यादा हो चुकी है और Manu Puma Jain ने तो tweet करकर ही confirm कर दिया है कि उनके phones की price increase हो चुकी है युकि पहले phones पर GST था 12% अब वो increase होकर हो चुका है 18% इसकी वाज़े से इनको भी अपने phones की price increase करनी परे और Poco X2 की price थी 16,000 अब इसकी price हो चुकी है 17,000 और Apple के phones की भी price increase हो चुकी है जहां पर iPhone 11, iPhone 11 Pro and iPhone 11 Pro Max की price तो 5 से 5,500 increase हो हो चुकी है और Samsung, Oppo Vivo सभी कंपनी की price increase हो चुकी है सभी कंपनी ने कितने कितने price increase की है वो मैं आपको screen पर दिखा रहा हूं सभी कंपनी ने इतनी price increase कर ली है minimum 1,000 to 2,000 increase हो चुकी है इन सभी phones की prices अगली ख़बर Poco की दरव से है तो Poco का एक नया phone Poco का phone होगा यह तो अभी पटा नहीं चला बट highest possibility यह ही है कि यह phone होने वाला है Poco F2 कोई और भी phone हो सकता है बट अभी confirm नहीं हुआ और पटा चला है कि इसमें snapdragon का वो लोग प्रोसेसर यूज नहीं करने वाले मिलियाटे का प्रोसेसर वो लोग इस बार यूज करने वाले है और दोस्तों अगर आपको मेरी यह टेक्मिश पसद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना चैनल पर नए हो और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना तो दोस्तों मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था की वनप्राइस, हुआवे equation कर ली है अपने समार्टफोन की वोरानटी पीरिए gingko 31 में तक और आज सिंपसंग ने भी एक्स्टेंड कर ली है अपने सभी एप्लाइस ती वी रिफ्रिजिरेटर एन समार्टफोन की व उरानटी पीरिएочку 31 में तक एक्स्टेंड कर ली है और ये उनी लोगों के लिए एक्स्टेंड हुई है जिनकी वारंटी प्याज एप्रिल में खटम होने वाली है अगली न्यूज हुआवे की तरह से है तो आज हुआवे P40 Pro को मिल चुका है अपना DxO score और इसका score है 128 और ये अभी तक का highest score है पहले highest score था Obo Find X2 Pro and Mi 10 Pro का और इस फोन ने इन डोनों फोन्स को बीट कर दिया है और बन चुका है highest score वाला फोन ये फोन तो बहुत अच्छा है बट इसकी प्राइस बहुत हाई है तो Saumi ने announce किया है Mi Fan Festival और ये उन्होंने इसलिए announce किया है क्योंकि उनको अपनी 10th anniversary celebrate करनी है और ये Mi Fan Festival 3rd April को होने वाला है चाइना में चाइना में ये लोग 10th anniversary अपनी celebrate करने वाले है और इस event में वो लोग अपने 22 new IOT products launch करने वाले है तो डूस्टो क्या आप लोग इनके नए products के लिए excited हो या फिन नहीं आप वो मुझे comment section में ज़रूर बटा सकते है अगली news Fitbit की तरह से है तो Fitbit ने आज launch किया है अपना नया fitness band इन्या में जिसका नाम है Fitbit Charge 4 और इसकी प्राइस इन्हों ने रखी है 15,000 रूपीस इसमें हमें built-in GPS का support मिलता है और इसमें हमें OLA display भी मिलती है और इसकी प्राइस है 15,000 रूपे इनके fitness band बहुत जादा महेंगे होते है बट उटने ही अच्छे होते है आपको इनका ये fitness band कैसा लगा आपको मुझे comment section में ज़रूर बढ़ा सकते है तो डोस्टो आज के लिए बस इतनी देख news लिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद है ये होटो वीडियो को ज़रूर लाइक करना सेर करना और चैनल परना ये होटो ज़रू सब्सक्राइब करना क्यूंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो और सलात रेता हूं तो डोस् आपके लिए जाहिन वानमा रराम